Fara bakose पंडुब्बे, कई सारे नाम है इसके। हमारी तरफ तो इसे Farah ही बोला जाता है और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं, सौंधे सौंधे से lajawab से, चटनी के साथ खाने में बहुत ही मजेदार। आज मैं इसे एकदम नए तरीके से बनाऊंगी और ये तरीका बहुत ही आसान है। बहुत ही कम टाइम में ढेर सारे ये Farah आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। कम टाइम में बहुत ही टेस्टी और lajawab से। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। Farah बनाने के लिए हमें चने की दाल को रात भर भिगो कर रखना है। अगर आप रात भर चने की दाल को नहीं भिगोना चाहते हैं तो दो तीन घंटे पहले भिगोएं, ये आराम से फूल जाएगी। चने की दाल को अच्छे से धुल लेना है, इसका सारा पानी निकाल देना है और इसे मिक्सी के जार में डालकर बहुत ही थोड़ा सा पानी डालकर पीसना है। पानी बिल्कुल भी ज्यादा नहीं करें, नहीं तो ये एकदम गीला गीला। दाल के साथ ही हम खड़े मसाले भी डाल देंगे। इसे मैंने थोड़ी देर पहले भिगो दिया था और ये अच्छे से फूल गया है। तो खड़े मसालों में मैंने लिया है काली मिर्च, लौंग, जीरा और तेज पत्ता। इसे डालने से Farah बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। साथ ही Farah को और ज्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें कुछ लहसुन की कलियां डालेंगे, अदरक, मिर्ची और थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। इन सारी चीजों को एक साथ ही पीस लेंगे। खड़े मसाले दाल के साथ आसानी से पिस जाते हैं, तो इसे दाल में डालकर पीसेंगे, टाइम भी बचेगा और मसाले जल्दी पिस भी जाएंगे। हरी धनिया की वजह से दाल का कलर कुछ इस तरीके से हो गया है। तो इसी तरीके से अब हमें दाल पीस लेना है। अब तो खड़े मसाले नहीं डालना है, तो इसे सिंपल तरीके से ही पीस लें। और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला। धनिया पाउडर और गरम मसाला जरूर डालें, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच देगी मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी हींग डालना बिल्कुल भी ना भूलें। नमक स्वादानुसार डालना है। अब इन सारी चीजों को अच्छे से मिला लेना है। सारे मसाले दाल में अच्छे से मिल जाना चाहिए। ये मसाले मिलने के बाद ही दाल में इतनी अच्छी खुशबू आने लगती है कि लगता है कितनी जल्दी से ये Farah बने और इसे मैं फटाफट से खा लूं। तो अभी आप देख सकते हैं ये दाल तैयार हो गई है। अब हम आटा तैयार कर लेते हैं। तो आटा में हमें डालना है थोड़ा सा नमक और इसे सिंपल जैसे रोटी का आटा बनाते हैं उसी तरीके से गूंथ लेना है। बिल्कुल रोटी जैसा ही आटा, ना तो इसे सख्त करना है ना ही बहुत ज्यादा सॉफ्ट करना है। तो इस तरीके से आटा जब तैयार हो जाए तो इसकी हमें ऐसी बड़ी बड़ी सी लोइयां बनानी है। Farah इसके पहले आपने बनाया होगा तो छोटी छोटी लोइयां बनाया होगा, लेकिन आज बनाई है ऐसी बड़ी लोई बना करके। अब इसे हमें क्या करना है कि बेल लेना है बिल्कुल चकले के बराबर। जितना बड़ा ये चकला है उतना बड़ा इसे रोटी जैसा बेल लेना है। अब ये जो दाल हमने तैयार किया हुआ है इसको इसमें चारों तरफ अच्छे से फैलाना है, एक मोटी सी लेयर बनाना है ताकि फरे का टेस्ट अच्छा आए।
तो दाल थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालें और इस तरीके से चारों तरफ़ अच्छे से फैला दें। इस तरीके से एक बार Farah बनाकर देखिएगा, टेस्ट तो बेस्ट रहता ही है और बनाना इतना आसान है कि जितनी देर में आप दो Farah बनाएँगे, उतनी देर में सारे के सारे बन जाएँगे। तो इस तरीके से दाल को अच्छे से फैला दिया है, एक मोटी सी लेयर तैयार कर लिया है। अब इसे हमें हल्के हाथ से घुमाते हुए रोल रोल कर लेना है और इसे अच्छे से चिपका देना है। तो इसमें हमें पानी वगैरह कुछ नहीं लगाना है, बस इसे हल्के हाथ से ऐसे रोल करेंगे तो ये अच्छे से चिपक जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से सारे रोल तैयार कर लेना है, जितना ज़्यादा आपको Farah banana है उतना ज़्यादा रोल ऐसे तैयार कर लें। बिल्कुल इसी तरीके से सारे रोल तैयार कर लेना है और ये पाँच मिनट में सारे रोल मैंने बना लिए हैं। अब इसे एक प्लेट में रखेंगे जिसमें कि भाप ऊपर तक जा सके। तो पहले प्लेट को चिकना कर लेना है, तेल लगाकर इसे चिकना कर लें और फिर एक एक रोल करके बड़े ही सावधानी से रख दें, क्योंकि अभी ये सॉफ्ट है, पके हुए नहीं है तो इधर उधर हो जाएँगे। तो इसे बहुत ही सावधानी से प्लेट पर रखें और अब हम इसे स्टीम कर लेंगे। तो इसे हम भाप में पका रहे हैं, आप चाहे तो पानी में इसे डायरेक्ट डाल कर भी बॉईल कर सकते हैं। तो इसे हमें 20 मिनट तक पकने देना है। 20 मिनट बाद ही हम इसे खोल कर चेक करेंगे। इस तरीके से इसे भाप में बनाएँगे तो ये बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं लगेंगे और पानी में बॉईल करेंगे तो थोड़े से चिपचिपे तो हो जाएँगे। तो पसंद आपकी, मर्जी आपकी। आप इसे पानी में भी डालकर बॉईल कर सकते हैं, लेकिन पानी पहले गर्म हो जाए तभी इसको डालें ताकि ये बिल्कुल भी ना खुले। तो अभी आप देख सकते हैं 15 से 20 मिनट में ये बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। अभी गैस को कर दीजिए बंद और इसे कम से कम दो मिनट ठंडा होने दीजिए, क्योंकि ये काफी गर्म है तो हाथ जलने का डर है। जब आप थोड़ी सी निकल जाए और आप इसे टच कर सकें तो इस तरीके से इसके छोटे-छोटे टुकड़े कट कर लेना है। तो इसे आप बड़े या छोटे टुकड़े में अपने पसंद के अनुसार कट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ये कितने lajawab से बने हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार इस तरीके से इसे जरूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा और Farah banana बोरिंग नहीं लगेगा। तो आप अपनी मनपसंद किसी भी खट्टी तीखी चटपटी चटनी के साथ इसे खा सकते हैं, लेकिन आम की सूखी कलियों से बनी ये lajawab सी चटनी के साथ इसे खाएँगे तो ये और भी ज्यादा टेस्टी लगेगा। तो पसंद आपकी है, अगर आप इसे और भी ज्यादा टेस्टी banana चाहते हैं तो इस तरह आम की खटाई की चटनी बना करके खाएं, बहुत ही टेस्टी ये चटनी लगती है और इससे फरे का टेस्ट और भी ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि ये ज्यादा चटपटी लगती है। अगर आपको Farah पसंद है तो मुंह में पानी तो जरूर ही आया होगा, तो अभी इस पानी को गट कर जाइए और फटाफट से ऐसे lajawab से फरे बना करके खाइए और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको Farah बनाने की ये recipe कैसी लगी। अगर आपको recipe पसंद आए तो वीडियो को आगे भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी lajawab एकदम नई recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।